राष्ट्र एक्स को अपने परीक्षण स्थल पर आठ परमाणु हथियारों के विस्फोट के निर्णय के लिए बढ़ते अंतर्राष्ट्रीय विरोध का सामना करना पड़ा। यह है हमारा कथन। और दो निष्कर्ष दे रखे हैं कि राष्ट्र के नागरिकों ने निर्णय का पक्ष लिया और कुछ शक्तिशाली देश नहीं चाहते कि दूसरे राष्ट्र भी उतने ही शक्तिशाली बने जितना वे हैं। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, इस पूरे कथन से क्या आपको समझ आ रहा है कि आप उसका निष्कर्ष निकाल सकें। निष्कर्ष का मतलब है Conclusion, और Conclusion का मतलब ऐसा है कि ऐसी कौन सी बात है जो आप इसमें से देख के इसमें डाल सकते हैं, बता सकते हैं, ऐसा सोच सकते हैं कि शायद ये ऐसा चाहते हैं, ऐसा उसके कहने का आशय होगा। राष्ट्र के नागरिकों ने निर्णय लिया, इस पूरे में नागरिकों का क्या मत है, क्या वो चाहते हैं, क्या उसके बारे में कोई कोई भी तरह की बात दे रखी, कोई भी सूचना, कोई भी इंफॉर्मेशन है? मुझे लगता है नहीं। तो नागरिकों ने निर्णय का पक्ष लिया या नहीं लिया, उसको जस्टिफाई करने के लिए, न्यायोचित ठहराने के लिए आपके पास कोई भी ऐसी चीज नहीं है। दोस्तों, कुछ शक्तिशाली देश नहीं चाहते हैं कि दूसरे राष्ट्र भी उतने ही शक्तिशाली बने। बिल्कुल बात सही है कि ऐसा वो जरूर चाहेंगे ही, अगर कोई शक्तिशाली है तो उसके सामने कोई शक्तिशाली ताकत और खड़ी ना हो जाए। लेकिन अगर आप ये देखें कि अंतरराष्ट्रीय विरोध इसके कारण से हुआ है, आप मेरी बात को समझिएगा, मैक्सिमम लोग, अधिकतम विद्यार्थी इसको पढ़ने के बाद यह वाला निष्कर्ष सही मानते हैं। आप भूल जाते हैं कि भैया अंतरराष्ट्रीय विरोध हिंसा को लेकर हो, यह भी तो संभव है, वो अहिंसा चाहते हैं, यह भी तो संभव है। हमें इसमें ऐसी कोई बात ढूंढ के लानी चाहिए, लानी पड़ेगी जो ये बहुत क्लियरली आपको सजेस्ट करे, बहुत क्लियरली आपको बताए कि भैया ये जो दो दो नंबर है ये कंफर्म राइट है, इसके अकॉर्डिंग है, इसके अकॉर्डिंग का निष्कर्ष है। कहीं ऐसी कोई बात नजर नहीं आ रही है। ये अंतरराष्ट्रीय विरोध क्यों है, ये यहां पे स्पष्ट नहीं है, क्लियर नहीं है। चूंकि वो क्लियर नहीं है, इसलिए मेरा उत्तर है कि दोनों ही निष्कर्ष जो हैं अनुसरण नहीं करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Digital Tyari चैनल पे। मैं श्रेयांश कोठारी लेके आया हूं दोस्तों एक बहुत ही प्यारा चैप्टर, कथन निष्कर्ष। बहुत ही महत्वपूर्ण, इतना महत्वपूर्ण है कि क्या बताएं आपको। एग्जाम में सबसे ज्यादा गलतियां आप करते हैं, जबकि ऐसा एक प्रश्न है जहां पेन नहीं चलाना है, केवल दिमाग चलाना है, कथन को देखकर समझना है कि वो क्या कह रहा है, क्या उसको समझने से हमें कोई निष्कर्ष निकल आ रहा है, क्या हम उस निष्कर्ष पर पहुंच पा रहे हैं। कुछ प्रश्न देखेंगे तो और अच्छे से क्लियरली समझा पाएंगे। आराम से देखिए दोस्तों, बहुत अच्छे से मैं प्रश्न लेके आया हूं।
शहर के वार्ड आई और ठ में पानी की आपूर्ति शुक्रवार को लगभग 50% प्रभावित होगी। दो ऐसे वार्ड दे रखे हैं जहां पे पानी की आपूर्ति शुक्रवार को जो है लगभग 50% प्रभावित होगी, क्योंकि मुख्य लाइनों की मरम्मत का काम किया जाने वाला है। तो इसका निष्कर्ष क्या निकलता है, क्या कंक्लूड करते हैं आप? इन वार्डों के निवासियों को शुक्रवार को पानी का बचाव करना चाहिए। एक बात समझिएगा, एक होता है कथन कार्यवाही और एक होता है कथन निष्कर्ष। अगर आप मुझे बताएं कि क्या ये इससे निष्कर्ष निकलता है कि उन्हें ऐसा करना चाहिए, वो कथन कार्यवाही है, निष्कर्ष नहीं है। इन वार्डों को निवासियों को पिछले दिन थोड़े पानी जमा करना चाहिए। दोस्तों मेरा ऐसा मानना है कि दोनों ही इस बात का निष्कर्ष नहीं निकलते हैं, ये दोनों ही कार्यवाही हो सकती है, निष्कर्ष नहीं हो सकता है। न तो पहला और न ही दूसरा अनुसरण करता है। आपको निष्कर्ष निकालना है, निचोड़ निकालना है। ऐसा अगर है तो ऐसा क्यों है, क्या कहना चाहता है ये। चलिए, गुणवत्ता का एक मूल्य टैग होता है, हर गुणवत्ता का एक मूल्य होता है। भारत शिक्षा के लिए बहुत सारे धन आवंटित कर रहा है, मतलब अगर गुणवत्ता की बात करें तो उसका कोई ना कोई मूल्य टैग है, और भारत जो है शिक्षा के दृष्टि में, शिक्षा के क्षेत्र में काफी सारा धन आवंटित कर रहा है। आवंटित यानी एलोकेट, एलोकेट यानी डिस्ट्रीब्यूट यानी डिस्पर्स कर रहा है। भारत में शिक्षा की गुणवत्ता में जल्द ही सुधार होगा, ऐसा निष्कर्ष निकाला जा सकता है। क्यों ऐसा? दोस्तों हमने कहा कि गुणवत्ता एक मूल्य टैग है और शिक्षा में बहुत सारा पैसा लगा रहे हैं, तो इन दोनों की बातों से यह बात निकल के आ रही है, मैंने नहीं कहा, इन दोनों की बातों से निकल के आ रही है कि गुणवत्ता में जल्द ही सुधार होगा। अकेले फंडिंग से शिक्षा की गुणवत्ता बढ़ सकती है। अकेले फंडिंग से, दोस्तों ये जो अकेले शब्द है ना, फंडिंग से शिक्षा में गुणवत्ता बढ़ सकती है तो कह सकता हूं कि फंडिंग से शिक्षा में बढ़ सकती है, अकेले फंडिंग से ऐसा नहीं कह सकता, अकेले फंडिंग की बात नहीं हो रही है, यानी कि इसमें केवल प्रथम निष्कर्ष जो है अनुसरण करता है। आप देखें अगला प्रश्न क्या है दोस्तों। प्रबंधक ने अपने सहयोगियों की उपस्थिति में सचिन को अपमानित किया, ऐसा प्रबंधक ने क्यों किया या क्या कहना चाह रहे हैं हम?
मैनेजर को सचिन पसंद नहीं है, पसंद नहीं है इसलिए अपमानित करते हैं, ऐसी बात नहीं है। मतलब अगर हमें पसंद नहीं है तो हम अपमानित करेंगे, या अपमानित किया है इसलिए हम कह सकते हैं पसंद नहीं है, ऐसा नहीं कह सकते। कई बार कई परिस्थितियों में हमें कोई इंसान पसंद है फिर भी अपमानित करना पड़ सकता है, सीख देने के लिए, शिक्षा देने के लिए। सचिन अपने सहयोगियों के साथ लोकप्रिय नहीं थे, इस लाइन का क्या कोई भी कनेक्शन आपको इस कथन से नजर आ रहा है? कोई भी तरह का जुड़ाव आपको नजर आ रहा है? मुझे तो नहीं आ रहा। नहीं आ रहा मतलब न तो पहला नहीं दूसरा अनुसरण करता है। दहेज के खिलाफ बहुत ज्यादा बोलने वाले लोग वे हैं जिन्होंने उसे खुद लिया था। देखिए दोस्तों क्या मजे की बात है कि दहेज के खिलाफ वो ज्यादा लोग बोलते हैं या वो लोग ज्यादा बोलते हैं जिन्होंने खुद नहीं ऐसा काम किया है पहले। तो यह कहना आसान है, कहना आसान है दोस्तों, इसका मीनिंग समझिएगा। इसका यही तो निष्कर्ष निकल रहा है कि कहना आसान है, करना नहीं। लोगों के दोहरे मापदंड हैं, ये भी बात सही है। दोहरे मापदंड है, एक तरफ तो हम बोलते हैं कि ऐसा ऐसा मत करो और खुद ही कर रहे हैं, तो ये तो दोहरे मापदंड है। मुझे लगता है दोनों ही अनुसरण कर रहे हैं, कहना आसान है और लोगों के दोहरे मापदंड हैं। चलिए अगले प्रश्न की ओर लिए जाता हूं मैं आपको। पैसा राजनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। पैसा जो है राजनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। गरीब कभी राजनेता नहीं बन सकता, ऐसा नहीं कह सकते यार। एक बात को समझो, पैसा भूमिका बहुत महत्वपूर्ण निभाता है लेकिन कभी भी राजनेता नहीं बन सकता, ऐसा तो नहीं है। वो महत्वपूर्ण है लेकिन वही सब कुछ है, ऐसा नहीं कह सकते। सभी सभी के सभी अमीर लोग राजनीति में हिस्सा लेते हैं। बताओ, शायद आपको देखते से ही समझ आ रहा होगा कि यहां पे तो दोनों ही अनुसरण नहीं कर रहे। आप खुद समझिए ना मेरे भाई, सभी अमीर लोग राजनीति में हिस्सा लेते हैं, सभी के सभी लेते हो जरूरी नहीं, और गरीब कभी राजनेता नहीं बन सकता, ऐसा भी नहीं कह सकते। पैसा महत्वपूर्ण है लेकिन सब कुछ नहीं है। गरीब है और उसके पास पैसे देने वाला कोई है, ये भी तो हो सकता। चलिए आगे देखें हम। यह दुनिया न तो अच्छी है नहीं बुरी है। प्रत्येक आदमी अपने लिए एक दुनिया बनाता है। दुनिया ना तो अच्छी है ना बुरी है, हर आदमी की अपनी अपनी एक दुनिया है। दोस्तों कुछ लोगों को यह दुनिया कभी काफी अच्छी लगती है और कुछ लोगों को यह काफी बुरी लगती है। ऐसा कुछ भी कहा नहीं गया है, मतलब इसमें ऐसा कोई बात नहीं आ रहा है कि हमको अच्छी लग रही है या बुरी लग रही है, या कुछ लोगों को बहुत अच्छी लग रही है और कुछ लोगों। दोस्तों ये तो सिर्फ इतनी सी बात कह रहा है कि भैया ये तो बुरी भी नहीं है अच्छी भी नहीं है, हर एक की अपनी दुनिया है, मतलब अपनी दुनिया के अकॉर्डिंग जैसा हम देखते हैं वैसा हम समझते हैं।
देखिएगा, निजी स्कूलों में शिक्षा का मानक नगर पालिका और जिला परिषद द्वारा संचालित स्थलों की तुलना से बहुत बेहतर है। यानी हम ये कहना चाह रहे हैं कि जो ये प्राइवेट स्कूल्स हैं वहां जो एजुकेशन का स्टैंडर्ड है वो नगर पालिका और जिला परिषद के द्वारा जो संचालित स्कूल्स हैं उसकी तुलना में बहुत बेहतर है। यानी स्टैंडर्ड्स अच्छे हैं किसके? प्राइवेट स्कूल्स के। नगर पालिका और जिला परिषद को अपने विद्यालयों के मानक के सुधार के लिए गंभीर प्रयास करने चाहिए। मैं पुनः कहूंगा दोस्तों, ये निष्कर्ष नहीं है, ये कार्यवाही है। आप मेरी बात को समझिए। हमसे ये नहीं कहा गया है कि हमें ये करना है, आपको ये नहीं पूछा गया है कि आपको क्या करना चाहिए। वो ये कह रहा है ये बातें दे रखी है मेरे भाई, क्या निष्कर्ष निकालते हो आप। सभी नगर पालिका और जिला परिषद स्कूलों को तत्काल ही बंद कर देना चाहिए। बताओ कितना प्यारा बात कह रखा है वो। ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी। स्कूल ही नहीं रहेगी तो खराब स्कूल किसे कहोगे बताओ। चलिए आगे बढ़े हम। उन सभी राजनीतिक कैदियों को जमानत पर रह कर दिया गया, रिहा कर दिया गया है जो राजनीतिक धरने के अलावा अन्य कारणों से जेल गए थे। यानी राजनीतिक धरने, धरना हुआ था उसके अलावा हत्या में शामिल लोगों को जमानत नहीं दी गई है। यानी एक तो हत्या में लोगों को नहीं दी गई है, राजनीतिक धरना हुआ था उसके अलावा कोई और कारण है तो उस कारण से जेल गए थे, उनको सभी को रिहा कर दिया गया। किसी भी राजनीतिक कैदी ने हत्या नहीं की थी ऐसा निष्कर्ष नहीं कह सकते। राजनीतिक धरने की बात हो रही है और हत्या अलग से कहा जा रहा है। कुछ राजनेताओं को गिरफ्तार नहीं किया गया था, गिरफ्तार ही नहीं किया गया था। यहां हम कह रहे हैं कि उन्हें रिहा किया गया है या रिहा नहीं किया गया है, ऐसा कुछ। गिरफ्तार किसे किया गया या किसे नहीं किया गया, क्या आपको लगता है इस कथन में इसके बारे में कोई बात दे रखी है? मुझे तो नहीं लगता। दोस्तों मैं बता दूं, ये जो कथन निष्कर्ष हम पढ़ रहे हैं, पिछले प्रश्न पत्रों को अगर आप देखें, हर प्रश्न पत्र में कम से कम एक या दो प्रश्न तो आ ही रहे हैं, लगातार आ रहे हैं, हम भी चीजें करवा रहे हैं। बाजार में सब्जियों की कीमत बढ़ रही है तो सब्जियां एक दुर्लभ वस्तु बन रही है। बताओ जरा, लोग सब्जियां नहीं खा सकते, ऐसी कोई चीज आपको लगती है जो कनेक्ट करती है? और उस आप बहुत कीमतें बढ़ रही है, अब नहीं खा सकते, नहीं खा सकते नहीं है, कम खा लेंगे भाई, थोड़ा ज्यादा प्राइस यानी कि मूल्य बढ़ रहा है तो कम खा लेंगे, नहीं तो गम खा लेंगे, नहीं खाएंगे ऐसा तो नहीं कह सकते आप। और एक दुर्लभ वस्तु बनती जा रही है, बड़ा अजीब सा मुझे लगता है कि शायद बड़ा ही हंसने वाला प्रश्न है कि ये दोनों ही गलत है, ना तो पहला नहीं दूसरा अनुसरण करता है।
उन्होंने वर्तमान परीक्षा प्रणाली और अन्य तरीकों से इतने प्रतिस्थापन को रोकने की आवश्यकता पर जोर दिया जो छात्रों को वास्तविक योग्यता को मांगेगा। मतलब क्या है कि छात्रों को कि छात्रों की वास्तविक योग्यता क्या है उसको मापने के लिए वर्तमान परीक्षा प्रणाली और अन्य तरीकों से इस तरीके से आगे बढ़ने का प्रयास कर रहे हैं हम कि भैया जो छात्र के वास्तविक योग्यता क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, उसको पता लगाएगा। परीक्षाओं को समाप्त कर देना चाहिए। वर्तमान परीक्षा प्रणाली छात्रों के वास्तविक योग्यता को नहीं मापती है। ध्यान से देखेगा, बहुत ही प्यारी बात दे रखी है और बहुत सारा कंफ्यूजन क्रिएट करेंगी। परीक्षाओं को समाप्त कर देना चाहिए, अन्य तरीकों से कर दिया है ऐसा नहीं कह सकते। हम समाप्त करने की बात नहीं कर रहे हैं, प्रतिस्थापन को रोकने की आवश्यकता है। मतलब हम ये कोशिश कर रहे हैं कि किस तरीके से उनकी योग्यताओं को अच्छे से समझा जाए, वास्तविक योग्यता क्या है एक विद्यार्थी की, वो आए। परीक्षा को खत्म तो नहीं करने की बात हो रही है। हाँ, ये जरूर है और ये मेरे अनुसार बिल्कुल सही है कि वर्तमान परीक्षा प्रणाली जो है वास्तविक योग्यता नहीं समझ पाती है या नहीं माप पाती है। इसी कारण से तो हम ये कह रहे हैं कि ऐसी चीजों की आवश्यकता है जो ये कर ले। क्या ये बात समझ में आ रही है? अगर ये पहले से कर रही होती तो क्या इसकी आवश्यकता होती? ऐसा नहीं है। आराम से देखिए दोस्तों, एक और प्रश्न हमारे सामने है। कोई भी छात्र जो विद्यालय में रहते हुए भी ठीक व्यवहार नहीं करता है वह अपने लिए और स्कूल के लिए बुरा नाम लाता है। बिल्कुल सही कहा है दोस्तों, विद्यालय में अगर आप रह के भी बुरा बर्ताव कर रहे हैं, अच्छा काम नहीं कर रहे हैं, गलत व्यवहार कर रहे हैं, तो आप स्वयं के लिए और स्कूल का नाम भी बदनाम कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं। ऐसा ये ये कथन ऐसा कह रहा है। निष्कर्ष, ऐसे छात्रों को स्कूल से निकाल देना चाहिए। जरा सोचें इस बात को। हमें निष्कर्ष निकालना होता है, वहां कार्यवाही दे रखी होती है। हमें लगता है कि भैया ये कर रहे हैं। दोस्तों मैं बता रहा हूं आपको, मैक्सिमम जगह पे ये आएगा। आपको कथन दे रखा होगा, आपको निष्कर्ष पूछा होगा और दे रखी होगी कार्यवाही। अपने को दिल से ऐसा लगेगा कि यार ऐसा तो होना चाहिए, लेकिन ऐसा होना चाहिए आपसे किसी ने पूछा ही नहीं है। आपसे पूछा है कि इससे क्या निष्कर्ष निकालते हो। कड़ा अनुशासन छात्रों के व्यवहार को सुधार नहीं सकता। यहां कहां लिखा है कि विद्यालय के अंदर ऐसा कड़ा अनुशासन रहा है फिर भी ऐसा हो रहा है या नहीं हो पा रहा है? कड़े अनुशासन की यानी कि डिसिप्लिन की बात ही नहीं कही है। हां, सार्वभौमिक सत्य है कि कड़ा अनुशासन होना ही चाहिए, परिवार में हो चाहे समाज में हो चाहे विद्यालय में हो, लेकिन निष्कर्ष के रूप में इस कथन को नहीं कह सकते हैं। दोनों ही अनुसरण नहीं करते हैं।
जो खिलाड़ी विभिन्न रिकॉर्डों को निष्पक्ष तरीके से तोड़ते हैं उन्हें विशेष पुरस्कार मिलता है। प्लेयर एक्स ने विश्व रिकॉर्ड तोड़ा लेकिन एक प्रतिबंधित दवा का प्रभाव में पाए गए। जरा बात को समझिएगा, एक्स को विशेष पुरस्कार मिलेगा, जरा इस पे एक बार विचार करेंगे, एक्स को विशेष पुरस्कार नहीं मिलेगा। अब हमें आप ये सोचेंगे कि भैया इसके बारे में कहां दे रखा है कि अगर प्रतिबंधित दवा ली, दवा का प्रभाव पाया गया तो इसका प्रभाव उसके विशेष पुरस्कार पर पड़ेगा या नहीं, क्योंकि उसे पुरस्कार मिलेगा या नहीं मिलेगा, यह निष्कर्ष आपसे पूछ रहा है। तो निष्कर्ष अगर आपसे पूछ रहा है तो यहां एक वर्ड दे रखा है निष्पक्ष। निष्पक्ष तरीके से तोड़ते हैं का मतलब है आपने कोई तरह का गलत कार्य नहीं किया है, सीधा रास्ता अपनाया है। और दोस्तों चूंकि यहां सीधा रास्ता नहीं अपनाया है, ऐसा माना जाएगा, निष्कर्ष ये निकलता है एक्स को विशेष पुरस्कार नहीं मिलेगा। लीजिए आगे चलते हैं, अगले प्रश्न की ओर चलते हैं, चीजों को समझते हैं। भारत में शीर्ष 10% परिवारों द्वारा साझा राष्ट्रीय आय का 35% है। बात समझिएगा, जो शीर्ष 10 के लोग हैं, 10% लोग हैं, उनके पास 35% धन है। जब कोई अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ती है तो आबादी के कुछ हिस्सों में धन की एकाग्रता होती है। जरा सोचिएगा, ऐसा क्या इस वाले वाक्य में कहीं दे रखा है कि हमारे भारत की अर्थव्यवस्था तेजी से बढ़ रही है, धीरे से बढ़ रही है, बढ़ रही है, घट रही है? कोई तरह की एक्चुअली सूचना नहीं है। तो इस कथन के निष्कर्ष के रूप में तो नहीं कह सकते। भारत में राष्ट्रीय आय असमान रूप से वितरित की जाती है, बिल्कुल सही बात है दोस्तों, यही तो हम कहना चाह रहे हैं कि टॉप 10 के पास अगर 35% है, 90% के पास पीछे का 65% है, इसका ये क्लियर निष्कर्ष निकल रहा है राष्ट्रीय आय जो है असमान रूप से वितरित है, यानी कि द्वितीय जो निष्कर्ष है बिल्कुल अनुसरण करता है। एक एक प्रश्न को मैं आराम से समझाने का प्रयास कर रहा हूं, एक एक प्रश्न पे पूरा ध्यान दीजिएगा आप लोग। हमारे प्रतिभूति निवेश बाजार जोखिम उठाते हैं, स्टॉक मार्केट की बात हो रही है। निवेश करने से पहले अपने निवेश सलाहकार या एजेंट से सलाह लें। बिल्कुल सही बात है भैया, मार्केट के अंदर रिस्क है। प्रतिभूति निवेश जो होता है उसमें आपको अगर अपना इन्वेस्टमेंट करना है सोच समझ कर करना है, अगर इन्वेस्टमेंट करना है बहुत ध्यानपूर्वक करना है।
आपको यह ध्यान रखना है किसी सलाहकार या एजेंट की सलाह लेके करना है। दोस्तों किसी को प्रतिभूतियों में निवेश नहीं करना चाहिए। अरे भाई वो कह रहा है करो, लेकिन करने से पहले सलाह लो। कल आप कहेंगे पेट दुख रहा है तो डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए, हम कहते हैं पेट दुखना ही नहीं चाहिए। अरे भाई पेट दुखना ही नहीं चाहिए ऐसा किसने कहा? या पेट के बाद कोई दवाई लेनी है तो डॉक्टर से सलाह करो, मतलब दवाई लेनी नहीं चाहिए? नहीं, आप दवाई लो लेकिन सलाह लेके लो। आप निवेश करो, जोखिम है लेकिन सलाह लेके करो। निवेश सलाहकार निश्चितता के साथ बाजार के जोखिम की गणना करता है, यानी जोखिम की गणना कर सकता है निश्चितता के साथ, इसलिए उसने कहा है कि सलाहकार से सलाह करें। तो मेरा ऐसा मानना है, इससे तो यही निष्कर्ष निकल के आ रहा है कि भैया वहां बहुत सारा जोखिम है। पहली लाइन में जोखिम दे रखा है और दूसरी लाइन में सलाहकार की बात दे रखी है। सलाहकार ही तो जोखिम को कैलकुलेट करेगा, गणना करेगा। अगले प्रश्न पे लिए चलता हूं, ध्यान से देखेगा। एक दिन के क्रिकेट मैच में, एक दिन के क्रिकेट मैच में मतलब मुझे लगता है यहां वनडे इंटरनेशनल की आ, हिंदी करी गई है। एक टीम द्वारा बनाए गए कुल रन 200 थे, इनमें से 160 रन स्पिनरों द्वारा बनाए गए थे बनाए गए थे। देखिएगा जरा क्या कह रहा है कि भैया क्रिकेट के अंदर क्रिकेट खेल रहे थे हम और उसमें 200 रन बने वनडे के अंदर, और उन 200 में से 160 जो हैं वो स्पिनर्स ने बनाए थे। टीम के 80% स्पिनरों में शामिल है। टीम में कैसे ऐसा कह सकते हैं कि 80% ठीक, अरे भाई उन्होंने रन बनाए थे, टीम में 80% स्पिनर्स हैं, ऐसा कैसे कह सकते हैं? शुरुआती बल्लेबाज स्पिनर थे ये भी नहीं कहा सकता है। शुरुआती बल्लेबाज तो बल्लेबाज होंगे, आउट हो गए होंगे, हमें क्या पता। हो सकता है दो ही ऐसे लोग हों जो स्पिनर्स हों और उन्होंने रन बनाए हों, पांच ऐसे स्पिनर्स हो, कुछ नहीं कह सकते। तो ऐसा निष्कर्ष निकालना गलत होगा। हम तो यही कह सकते हैं न तो पहला न ही दूसरा अनुसरण करता है। ध्यान से देखेगा, हालांकि हमारे पास क्रिसिल, आईसीआरए जैसी रेटिंग एजेंसीज हैं, हमारे पास ऐसी रेटिंग एजेंसीज हैं, लेकिन निवेशकों की सुरक्षा के लिए आईटी कंपनियों के लिए एक अलग रेटिंग एजेंसी रखने की मांग है। मतलब आईटी कंपनियों की अलग एक एजेंसी हो ऐसा डिमांड कर रहे हैं। चूंकि हालांकि हमारे पास क्रिसिल आईसीआरए भी है, फिर भी निवेशकों की सुरक्षा के लिए, फिर भी ऐसा है कि ऐसा उनकी सुरक्षा के लिए।
आईटी कंपनियों के वित्तीय मूल्य का आकलन कौशल, अंतर्दृष्टि, दक्षताओं के अलग सेट के लिए कहता है। बिल्कुल सही बात है भाई, वो ऐसा कह रहा है कि हमारे पास आईसीआरए, क्रिसिल आदि हैं, उसके बाद भी हम इनके लिए कह रहे हैं। क्यों? क्योंकि हो सकता है इनके कौशल अलग हो, इनका तरीका अलग हो, बाकी कंपनियों से ये अलग तरीके से काम करती हो। अब आईटी कंपनियों में निवेश करने वाले निवेशकों को अपने निवेश का संरक्षण मिलेगा। अरे भाई मिलेगा नहीं मिलेगा ऐसा नहीं कह रहे, उसने कहा है इस बात की डिमांड हम कर रहे हैं कि उनके लिए अलग से ऐसी रेटिंग एजेंसीज बने। क्यों बने वो आपको समझना है, क्यों बने ये यहां पे दे रखा है कि वो अलग तरीके की हैं, लेकिन बन गई हैं ऐसा हम नहीं कह सकते, कार्यवाही है ऐसा नहीं कह सकते, केवल पहला ही सही है साहब। ध्यान से देखिएगा, हालिया सर्वेक्षण रिपोर्ट में यह कहा गया है कि जो लोग दिन में कम से कम आधा घंटा शारीरिक व्यायाम करते हैं उन्हें दिल की बीमारियां होने का खतरा कम होता है। बिल्कुल शारीरिक व्यायाम तो करना ही चाहिए, अन्यथा मेरी तरह से पेट ही बाहर आएगा और कुछ नहीं होगा। आप तो यह प्रयास करें शारीरिक व्यायाम जरूर करें। दोस्तों निष्कर्ष क्या निकालते हैं? निष्कर्ष निकालते हैं स्वास्थ्य जीवन जीने के लिए शारीरिक व्यायाम का मध्यम स्तर आवश्यक है। बिल्कुल सही कहा उन्होंने, यही तो कह रहे हैं भाई, ये तो आवश्यक है और आगे भी बढ़ाया जा सकता है। आधे घंटे का कम से कम शारीरिक व्यायाम अगर करेंगे तो दिल की बीमारियां होने की खतरा नहीं है, यानी हम स्वस्थ जीवन जी पाएंगे। पहला निष्कर्ष तो सही है भाई। डेस्क बाउंड जॉब करने वाले सभी लोग निश्चित रूप से दिल की बीमारियों से पीड़ित हैं, ये नहीं कह सकते कि वो निश्चित रूप से हैं। बाकी लोगों में कम है, इनमें ज्यादा है, ऐसा है कुछ नहीं कहा जा सकता। इसलिए केवल मात्र प्रथम निष्कर्ष जो है अनुसरण करता है। जापान में पेट के कैंसर की घटना बहुत अधिक है, आंत्र कैंसर बहुत कम है। ध्यान से समझिएगा, जापानी जो लोग हवाई में रहते हैं, एक जगह है हवाई, ध्यान रखेगा, उसकी बात हम कर रहे हैं, वो प्रवास वहां करते हैं, वहां उल्टा है, आंत्र कैंसर ज्यादा है और अगली पीढ़ी में पेट के कैंसर की दर कम है। यह सब पोषण से संबंधित है। हवाई में जापान के लोगों का आहार जापान की तुलना से अलग है, यानी पोषण अलग अलग है, उस कारण से बीमारी अलग अलग है, यह कहना चाह रहा है। हवाई के समान आहार को जापान में भी प्रचारित करना चाहिए। जरा सोचें, मन तो चिल्ला चिल्ला के यह कहता है कि ऐसा निष्कर्ष होगा। दो कारणों से गलत है दोस्तों। पहला, ये निष्कर्ष से कम और कार्यवाही ज्यादा लगता है।
पहला यह कहा जा सकता है कि भैया यह निष्कर्ष कम कार्यवाही लग रहा है, ऐसा करना चाहिए, ये हमेशा हमें हम कार्यवाही के रूप में कहते हैं। और दूसरी बात समझें, हम ये कह रहे हैं कि हवाई के सामान का आहार जो है जापान में भी होना चाहिए। आप देखेंगे हवाई में भी तो आंत्र कैंसर बढ़ रहा है, यानी उनके आहार में भी तो कुछ ना कुछ पंगा है, कुछ ना कुछ पंगा है, मतलब ये तो सही नहीं है। आंत्र कैंसर पेट के कैंसर से तुलना से कम गंभीर है, किसने कहा मेरे भाई? यहां ये कह रहा है कि पेट का कैंसर ज्यादा है, आंत्र का कम है, या आंत्र का ज्यादा है पेट का कम है, बस इतना ही तो कह रहा है ये। जब इतना ही कह रहा है तो इतनी ही बात को समझें, ऐसा निष्कर्ष कैसे निकालें कि आंत्र कैंसर पेट के कैंसर से ज्यादा कम गंभीर है। चलिए, मेरा मानना है दोनों ही अनुसरण नहीं करते हैं। चलिए सर, जब तक हमारा देश आर्थिक समानता प्राप्त नहीं करता तब तक राजनीतिक स्वतंत्रता और लोकतंत्र निरर्थक है। बहुत ही प्यारी बात कही है दोस्तों। अगर हमारे पास आर्थिक समानता नहीं होगी तो किस प्रकार की राजनीतिक स्वतंत्रता या किस प्रकार का लोकतंत्र। मीनिंग को समझें दोस्तों, राजनीतिक स्वतंत्रता और लोकतंत्र साथ चलते हैं, ऐसा किसने कहा? राजनीतिक स्वतंत्रता और लोकतंत्र दोनों तो एक तरफ हो गए। हम कह रहे हैं आर्थिक समानता अगर नहीं आएगी तो ना तो राजनीतिक स्वतंत्रता आएगी ना लोकतंत्र आएगा। ये दोनों एक साथ चलते हैं ऐसा तो नहीं कह रहे हम। आर्थिक समानता वास्तविक राजनीतिक स्वतंत्रता और लोकतंत्र की ओर ले जाती है, बिल्कुल सही कहा। यही तो कहा गया है, जिसे हमने कहा यही तो निष्कर्ष है कि अगर आर्थिक समानता नहीं होगी तो राजनीतिक स्वतंत्रता और लोकतंत्र निरर्थक है। निरर्थक का मतलब है कोई अर्थ ही नहीं है, बिना अर्थ का है। और हम ये कह रहे हैं कि आर्थिक समानता जो है वास्तविक राजनीतिक स्वतंत्रता और लोकतंत्र की ओर ले जाती है। बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत ही नहीं है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों हम। नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी ने भारत को धातु की कमी से लेकर आत्मनिर्भरता की स्थिति में ला खड़ा किया है। देखें जरा, जो नेशनल एल्यूमिनियम कंपनी है, भारत को धातु की कमी, धातु की कमी का मतलब होता है कि हमारे पास मेटल्स की कमी है, वहां से आत्मनिर्भरता की ओर स्थिति में चले गए। यानी कि अब हमें पहले तो मेटल की कमी हुआ करती थी और अब हम आत्मनिर्भर हो गए हैं, मतलब अब मेटल की कमी नहीं होती है। यह वाक्य कह रहा है, यही वाक्य आपको समझ के निष्कर्ष निकालना होता है। पहले भारत को एल्यूमिनियम का आयात करना पड़ता था।
ऐसा कह नहीं सकते हैं। मतलब हमारे पास कमी थी, लेकिन कमी की आपूर्ति हम करते थे या नहीं करते थे हमें नहीं मालूम। दोस्तों मेरे पास पैसे की कमी है, घर पे दो रोटी नहीं है, कोई बाहर से मुझे रोटी दे जाता है, ऐसा कह नहीं सकते। हो सकता है मैं बाहर से रोटी मांग के खा लेता, हो सकता है मैं भूखा रह जाता। मेरी आपूर्ति की कमी हो रही है या नहीं हो रही है, ऐसा नहीं कह सकते। और इस गति के साथ यह जल्द ही एक विदेशी मुद्रा अर्जक बन सकता है। कहां से? हो सकता है शायद हमारे पास इतना हो कि हम आगे बढ़ जाएं, हम हम खुद निर्यात करने लग जाएं, लेकिन ऐसा नहीं कह सकते। आप ये सोच रहे होंगे कि आत्मनिर्भरता की स्थिति का मतलब है पहले हम आत्मनिर्भर नहीं थे, हम किसी और से निर्भर थे, ऐसा सोचा जा सकता है। लेकिन हम यहां ये पुनः कहना चाहेंगे दोस्तों कि आपको जो कहा गया है, पहले धातु की कमी थी, अब हम आत्मनिर्भर हैं, यानी अब हमें किसी पर निर्भर नहीं रहना पड़ता। इन दोनों बातों को कनेक्ट करें, वापस से सुनिए, आत्मनिर्भरता की बात को और धातु की कमी को, अगर दोनों को कनेक्ट करेंगे तो आपका पहला सही हो जाएगा। क्या ये बात समझ आ रही है? हमें अकेले एक शब्द पे उत्तर नहीं देना है, वही समझाने का प्रयास कर रहा हूं मैं। यानी ओनली धातु की कमी की बात करोगे तो भैया भारत को आयात करना पड़ता था, ऐसा नहीं कह सकते। मैंने जो एग्जांपल दिया कि मेरे पास रोटी नहीं है तो बाहर से लेता, लेकिन मैंने कहा कि अब मैं आत्मनिर्भर हूं, यानी पहले आत्मनिर्भर नहीं था, किसी और पर निर्भर था। किसी और पर निर्भर का मतलब है भारत को एल्यूमिनियम का आयात करना पड़ता था। पहला वाला निष्कर्ष सही है दोस्तों। ये बहुत ही प्यारा प्रश्न है, बहुत ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। लीजिए अगले प्रश्न की ओर। एक कॉर्पोरेट महाप्रबंधक ने चार प्रबंधकों को या तो अगले दिन अपना इस्तीफा सौंपने को कहा या सेवा की समाप्ति के आदेश का सामना। भाई या तो तुम मेरे को इस्तीफा दे दो, नहीं तो मैं तुम्हें नौकरी से निकाल दूंगा। उनमें से तीन ने शाम तक अपना इस्तीफा दे दिया था। तीन लोग तो भैया शाम को ही इस्तीफा दे चुके थे। क्या निष्कर्ष निकालते हो? अगले दिन जो बचा है शेष वो भी दे देगा, ऐसा नहीं कह सकते। देना होता तीन के साथ दे देता, नहीं देना या सोचना होगा तो कुछ कह नहीं सकते। महाप्रबंधक अगले दिन अपनी सेवाएं समाप्त कर देंगे, जैसा कि इसमें कहा गया है, बिल्कुल सही है कि महाप्रबंधक अगले दिन अपनी सेवाएं समाप्त कर देंगे, क्योंकि अभी तक शाम तक अपना इस्तीफा नहीं सौंपा है। क्या ये बात समझ आ रही है? तो उन्होंने कहा ना, या तो ये कर लो या वो कर लो, दोनों में से एक कर लो। चलिए।
गंभीर दुर्घटना जिसमें एक व्यक्ति कल एक कार के नीचे चला गया था, फिर से सड़क के सबसे असंतोष स्थिति पर ध्यान केंद्रित किया है। यानी कल एक ऐसी गंभीर दुर्घटना हुई जिससे हमें पुनः एक बार सोचना पड़ा कि सड़कों की सबसे असंतोषजनक स्थिति आ चुकी है। जो दुर्घटना हुई वह घातक थी, बिल्कुल घातक थी, तभी तो असंतोष स्थिति की बात हो रही है। सड़कों की असंतोषजनक स्थिति के कारण अब तक कई घटनाएं हुई हैं, बिल्कुल कई हुई हैं, तभी तो हम कह रहे हैं फिर से ऐसा हुआ, फिर से हुआ यानी पहले भी हुआ, पहले भी हुआ यानी कि हम कहना चाह रहे हैं कि दोनों ही अनुसरण करते हैं। क्या ये बात समझ आ रही है? हम ये कह रहे हैं क्लियरली घातक थी तभी तो हमें असंतोष की बात हो रही है, फिर से करना पड़ा यानी कि पहले भी हुई हैं। चलिए आगे देखें हम दोस्तों, जेड़ पौधा, एक पौधे का नाम है जेड़ पौधा, मोटी पत्तियां होती हैं और इसके लिए बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है। मोटी पत्तियों वाले पौधों को बहुत पानी, कम पानी की आवश्यकता होती है। देखिएगा जरा, हम बता रहे हैं कि जेड़ पौधा है जिसमें पत्तियां मोटी है और इसके लिए बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है। तो ऐसा होता है कि मोटी पत्तियों वाले के सभी पौधे, सभी पौधे दोस्तों, सभी पौधों का निष्कर्ष हम एक एग्जाम्पल से नहीं निकालेंगे, ये ध्यान रखें, ऐसा निष्कर्ष नहीं दे सकते। जेड पौधे उन जगहों पर उगाए जा सकते हैं जहां पानी बहुतायत में नहीं है। बात सही है, क्यों? क्योंकि बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है। यह निष्कर्ष तो निकल सकता है हमारा, सभी पौधों में ऐसा होता है ऐसा हम नहीं कह सकते, नहीं कह सकते मतलब केवल द्वितीय अनुसरण करता है। चलिए दोस्तों, सरकार द्वारा संचालित कंपनी ने, सरकार द्वारा संचालित है ऐसी कंपनी की बात हो रही है, अपने कर्मचारियों को अपनी आय और संपत्ति की घोषणा करने के लिए कहा, लेकिन कर्मचारी जो संघ है उसका कड़ा विरोध किया और कोई भी कर्मचारी घोषित नहीं करने वाला है, कड़ा विरोध किया है ऐसा। मतलब ये समझिए कि सरकारी कोई ऐसा एक मतलब संस्थान है जहां पे सभी जो कार्य करने वाले कर्मचारी हैं उनको कहा गया कि आय घोषित करो, लेकिन जो उनका यूनियन है, जो सरकार कर्मचारी संघ है, उन्होंने बोला हम तो नहीं करेंगे, कड़ा विरोध किया और उन्होंने नहीं किया। क्या निष्कर्ष निकाल सकते हो? इस कंपनी के कर्मचारियों को अपने वेतन के अलावा कोई अतिरिक्त अघोषित आय नहीं लगती है। अगर ऐसा होता तो मुझे लगता है इसका विरोध नहीं करते। कर्मचारी संघ चाहता है कि सभी वरिष्ठ अधिकारी वरिष्ठ पहले करें, ऐसा कहां लिखा हुआ है? मुझे ऐसा लगता है दोनों ही निष्कर्ष का कोई लेना देना ही नहीं है। कहीं ऐसा नहीं कह रहे कि आय नहीं लगती है, लगती है, या फिर पहले बड़े करेंगे तब छोटे करेंगे, ऐसा कोई दे नहीं रखा। आखिरी प्रश्न पे आ जाते हैं मित्रों, आखिरी प्रश्न।
सम्मेलन में केवल अच्छे गायकों को आमंत्रित किया जाता। ऐसा एक सम्मेलन है जहां केवल अच्छे गायकों को ही आमंत्रित किया गया। मधुर आवाज के बिना कोई भी अच्छा गायक नहीं है, यानी आपकी मधुर आवाज है तो आप अच्छे गायक हैं, अच्छे गायक हैं तो आपको वहां आमंत्रित किया गया। सम्मेलन में आमंत्रित सभी गायकों की मधुर आवाज है। क्यों? अच्छे तभी हैं तब उनकी आवाज अच्छी है। जिन गायकों की मधुर आवाज नहीं होती है उन्हें सम्मेलन में आमंत्रित नहीं किया जाता है। बात तो सही है। यहां पे इसकी बात को देखते हुए दोनों ही निष्कर्ष निकल के आ रहे हैं। सेंटेंस को ध्यान से पढ़िए, कथन को दो बार पढ़िए, अपने आप चीजें समझ आ जाएंगी और आज की कक्षा भी यहीं समाप्त हो जाएंगी। बस यही कहना है मित्रों आपको, आराम से चीजों को देखिए, सोचिए, समझिए। एक एक प्रश्न बहुत आराम से करवाया गया है, कथन एवं निष्कर्ष आता है। एक और क्लास लूंगा मैं कभी भी जहां इस तरह के और प्रश्नों को हम करेंगे, पिछले वर्षों में आए हुए प्रश्नों को एक साथ करने का प्रयास करेंगे। आप इसी तरीके से बने रहिए हमारे साथ। आपका ही प्यारा चैनल है दोस्तों Digital Tyari। धन्यवाद।
Please like, share, subscribe Digital Tyari.